सच है क्या कि तीसरे महीने में ही बच्चे की अगर हलचल आ जाती है जो ओल्ड वाइफ्स ने बताया है वो बाते सच अंदर बेबी किक्स के उपर बाते की जाएगी मेरे साथ बेबी की पहली बार कब आई थी किस हिसाब से बच्चे की मुवमेंट पूरी प्रेगनेंसी मैंने नोटिस की साफ में बात की जाएगी क्या बच्चे नाभी के उपर ज्यादा हलचल करते हैं या नाभी के नीचे बच्चों के कंप्लीट मुवमेंट को लेकर कुछ लाइब वीडियो में लगाऊंगी जिससे आपको अंदाजा लग जाएगा मेरी कुछ सब्सक्राइबर हैं जिन्होंने कुछ अंजानी या अनकही बाते चीजे एक्सपीरियंस किया बच्चों के हलचल से रिलेटेड उन बारे में भी उन सारे पॉइंट्स को यहां पे बाते करके आपको बताई जाएगी सपनों से रिलेटेड भी कुछ मैं चर्चा करूँगी और बच्चे दिन या रात कब ज़्यादा हलचल करते हैं एक बच्चा एक दिन के अंदर जिसका कह सकते हैं चौथे या पाच्वे महिने की प्रेग्नेंसी चल रही है या इससे ऊपर चल रही है तब हम कितने बेबी के एक्सपीरियंस करते हैं चल ये बाते डेर सारी है तो कंप्लेट वीडियो को वाच किजिए चलिए हम पॉइंट के उपर आते हैं बच्चे जो होते हैं तीसरे महिने या चौथे मिने या पाच्वे मिने में आखिर कब बेबी केक्स करते हैं बच्चों का परसनल डिसीजन होता है उनकी ग्रोथ होत लिए मदर का नोटीस करने का तरीका होता है तब जाकर हम आइडिय लगा पाते हैं कि बच्चे की हल चल जो है वह इस महीने में आई है कुछ मैलाए ऐसी हैं बच्चे की हल जल तीसरे महीने से आ रही है उनको पता ही नहीं चलता है ऐसा लगता है उन्हें साइद गैस बबल्स है तो हो सकता है चौते या पाच्वे मीने में या फिर अभी अभी कुछ टाइम पहले मेरी एक सब्सक्राइबर ने बताया कि उनको बेबी किक्स आती थी पहले से बाद में उन्हें लगा कि बच्चे की हलचल नहीं आ रही है टाइमिंग 25 वीक जा पहुची थी इतना लेट समय होने पे जब डॉक्टर से उन्होंने चेक अप करवाया तो डॉक्टर ने बताया कि आपके पेट के उपर बहुत सारे फैट्स हैं जिस वजह से बेबी किक्स या बच्चे की हलचल आप महसूस नहीं कर पारी है बच ऐसा देखने में लग रहा है कि बचा तो एक डेर महीने पहले से हलचल कर रहा है तो मतलब की अंदाजा लगा लीजे इस चीज़ में कितना उपर नीचे नोटिस करने का तरीका वगिरा है खासकर ये उनके लिए टफ होता है जो पहली वहर जिसे आपको अंदाजा लग जाएगा कि ये बेबी किक्स ही है कोई गैस बबल्स नहीं है फिर बात करते हैं इस पॉइंट के उपर कि दिन या रात कब बचे जदा हलचल करते हैं बचा जब भी जगा रहा है अगर बचा दिन में जगा है तो दिन भर हलचल करेगा अगर ब बहुत बार ऐसा होता है कि रात में माये सोई रहती हैं और बच्चा मतलब की बेवी किक्स कर रहा होता है। मैंने एक चीज़ पर्सनली एज एक्सपिरियंस मॉम नोटिस किया कि कुछ दिन मैंने यह समझा कि बच्चा डेली डेली दिन के अंदर हल चल कर रहा है। लेकिन एक दो दिन ऐसा हुआ कि बच्चे की हल चल रात में आई तब मैंने रात में नोटिस की फिर अगेन मैं चेक कर पारी हूं इस चीज को जहां तक मुझे रिकॉल है कि डेली डेली अब रात में हल चलाने लगी 10-12 दिन तक सेम साइकल हुआ फिर अगले कुछ दिन बाद दिन में हल चलाने लगी तो जब रात में आती है बेबी कि डेली डेली मतलब कि आप ऐसा कुछ सोचिए न हमारा रूटीन कैसे सेट अप होता है 12 गंटा 15 गंटा जगते हैं रात के बाकी 10-11 गंटा या फिर रेस्ट मोड में जाते हैं साम को 8 या 9 बज़े से अगले जिन लगा तो ये प्रॉक्स 12 गंटे चब कंप्लीट होंगे जगने के तो उसको नीद आ जाएगी तो पता चले कि वह दिन में सो रहा है रात में जग रहा है ऐसी सिचुएशन आने लगती है तो इसमें भी एक मदर को एड़स्ट करना होता है नोटिस करना होता है गपडानी की कोई जरूरत नहीं है अगर बच्चा उल्टे पैटरन में चल रहा है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि मतलब बर्त के बाद ये दिन या रात ये सिस्टम टाइमिंग ये सब बर्त के बाद फॉलो करने वाली चीज़े है पहले तो कुछ भी हो गर्व के अंदर इस